हमारे यूट्यूब चानल में आप सभी का स्वागत है फ्रीडम फ्रम हॉस्पिटल डॉक्टर धर्बेश की एक नायाब देन है जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बिमारी से निजात पा ले अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर धर्बेश के बताए नुस्कों से लाब उठाना चाहते हैं स्वस्थ और सेहत मंद रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाए दोस्तों मैं डॉक्टर दरबे साब सबी का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल Freedom From Hospital में दोस्तों कहते हैं जिसका फेपड़े अच्छे हैं उसका सेहत अच्छा रहता है क्योंकि हमारे सरीर में जतनी अक्सिजन चाहिए और ब्लड को अक्सिजनेट अगर करना है सरीर के हर जगा पे आपको ब्लड पहुंचानी है अक्सिजन के साथ तो आपको लंग्स का पूरा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यही एक माध्या में जिससे आपका हाट और आपका लीवर, किड्नी और सारे स्वस्त रहते हैं और दिमाग को हमारा उक्सिजन पहुंचता है फेपड़े याने लंग्स जो कि सरीर का एक बहुत ही एहम हिस्सा है इसको अस्वस्त अगर किसी भी कारण से रखा जाए या हो जाता है तो दोस्तों अलग-अलग तरीके से हम बिमार होते हैं जैसे की अस्थमा, ब्रंकाइटिस, नीमोनिया, टीबी और फेपड़ो की कैंसरा दी इसलिए फेपड़ो की सहत का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है आईए आज जानते हैं इसको हम सहत मंद रखने के लिए कैसे और कौन सा खाना खाएं जिससे इसका हिपाजत हो और कैसी एक्सरसाइज करें याने ब्रिधिंग टेक्निक विटामिन सी से भरपूर आहार जैसे की खटे फल शंत्रा नेबू टमाटर क्यूवी स्टोवेरी अंगूर अनास आमादी में भरपूर मात्रा में विटामिन दोस्तों सी होती है बिटामीन C से भरपूर आहार का सेवन करने से सरीर में महजूध बिसेली पदार्त बाहर निकल जाता है बिटामीन C से भरपूर आहार में एंटी आक्सिडेंट्स होते हैं जो सांस लेने के बाद आक्सिजन को सभी अंगतुक पहुँचाने में दोस्तों मदद करता है जैसे कि आप अगर डेली सुभा आमले का जूस एक या दो आमले का जूस आप बनाते हो और उसमें काला नमक डाल कर हरो सुभा एक गलास लेते हो तो दोस्तों इससे आपको लंक्स संबन्द्य जतना भी बिमारी है दोस्तों सारा ठीक हो जाएगा आपका सरीर का जो स्कीन है वो आपका गलो करेगा सरीर का इम्मिनिटी सिस्टम बढ़िया हो जाएगा और आप रोक प्रतिरोत क्यमता के धनी बनोगे यानि आप बहतर लड़ पाओगे इसके साथ सा दोस्तों हरो सुभा लसन का सेवन कफ को खतम करने में काफी सायक है अगर खाना खाने के बाद भी लसन खाया जाए तो भी दोस्तों बहुत बढ़ी है सुभा अगर खाते हो आप हनी के साथ मिला के लसन ले लो एक या दो कली या दोपर में भी आप चटनी चार पांच कली लसन का चटनी बना के उसमें आप हरी मिर्च का बीज निकालने और बढ़िया से चटनी बनाएं उसको आप दोपर के लेंच के साथ लें तो भी दोस्तों जबर्दस फायदा होता है लसन में एंट्री ऑक्सिडेंट्स भरपूर मात्रा में दोस्तों पाया जाता है जो संक्रमंट से हमारे सरीर को बचाता है और इसकी रोत प्रतिरोत ख्यमता बढ़ाने की जो यग्यता है बहुत जादा है दोस्तों इसलिए आप लसन का सेवन जरूर करें हर रोज मात्मा गांधी भी कहते जिसने भी हर रोज एक कली लसन खाएगा वो सौ साल तक जीएगा हार्ट आपका इससे बढ़िया रहेगा और आपके हार्ट बहतर काम करेगा आपके सरीर में जो बाइनरजी बाइलेक्रिशिटी जिवन सकती है वो एक चार्जेबल कंडिशन में रहेगा वो कभी डिश्चार्ज नहीं होगा याने मौत जो है हमसे काफी दूर जाएगा इसके साथ साथ लाइकोपेन युक्त आहर का सेवन करना ऐसे आहर का सेवन करें जो लाइकोपेन युक्त हो जैसे टमाटर, गाजर, तरभूज, पपीता, सकरकंद और हरी सबजियां इस तरह के आहर में केरोटिनाइट एंटियो अक्षिडेंट्स होता है जो आस्तमा से खत्रा दोस्तों लगबग 90% कम हो जाता है मुनक्का का सेवन दोस्तों रोजाना भीगे हुए रात में भीगो लो आप मुनक्का इसका सेवन अगर आप सुबा सुबा करते हैं इससे फेपड़े मजबूत होते हैं और बाकी बीमारियों से लड़ने की आपकी ख्यमता बढ़ती है इसके सासथ आपकी हार्ट भी अच्छी रहती है दोस्तों जब हार्ट और लंग्स दोनों अच्छे रहेंगे तो दोस्तों लीवर और किड्नी भी बेहतर काम करेंगे इससे आपका हर पूर्जा, सरीर का, including anterior nervous system, आपका muscles, आपका boni structure, आपका brain, सारे बेहतर कारियक हम रहेंगे और अच्छी output इससे निकल पाएगी, जिससे हम हस्ता हुआ जिंदेगी बिताएंगे बिना दवाई के बिना हस्पताल जाएगे, पांचों जो है दोस्तों, तुलसी क सुखे पते, कथान, कपूर और इलाईज ची को बराबर मात्रा में पीश लें, अब इसमें 9 गुना, चीनी मिला कर पीश लें, इस मिश्टन को चुटकी भर दीन में, दो बार अगर खाओगे, आपका फेपडे में, जमा कफ खतम होने में, काफी मददगार दोस्तों साबि होगा यह जो फर्मूला है यह टाइम टेश्टेट है आप इसको जरूर अजमाएं जिससे कि आपका जो बीमारी है वो दूर रहे इसके साथ साथ आप जो तीस नंबर पॉइंट या ने लंग्स का जो पॉइंट है उसको दबाते हुए यह आपका मिडिल फिंगर और आपका फिंगर के बीच में रहता है पॉइंट नबर 30 राइट हैंड में ज्यादा रहता है लेप्ट हैंड में आप कम इस्तेमाल कर सकते हो बोद दे हैंड भी इस्तेमाल करो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें प्रेशर देके अपने थम से घहरी सांसे आपको अंदर लेनी है और कम करते हुए बाहर निकालनी है इसकी वीडियो में पहले भी बनाया हूँ आप ऐसा सुभा सौबार साम सौबार अगर करोगे दोस्तों आपकी लंग्स अच्छी रहेगी इसके साथ साथ अगर आप सिर्फ प्रेशर पॉइंट भी दिन में 4-5 बार दबाते हो 30 नंबर पॉ नीचे तीन सेकंड रोकें फिर हाथ की मुठी खोलते हुए सांस बाहर निकालें ऐसा सूबा सौबा सौबार अब कर सकते हो क्लापिंग थरह भी दोस्तों जरूर करो सारी टीप्स मेरी किताब माई हेल्थ इन माई हैंड इसमें बहुत डिटेल्स में है धाई जादा टीप् हिंदी और इंग्लिज दोनों लेंग्वेज में हैं 3520 की कॉस्ट है धाई जर से ज्यादा टीप्स है अकी प्रेशर पूरा पढ़ाई उसमें रखा गया है प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ जिसमें सारे पॉइंट्स कलरफुल तरीके से दिखाए गया है जिससे भूल नहीं यहीं क्यूंक तरीके से अक्यूरेंशी के साथ अगर एकुप्रेशर दोगे तब लाब होगी इसके साथ घर पैटे जो मैंने अभी शुरू कया हूं कि अप है त्रेनिंग कम्प्लिट करो उसमें 9 घंटे का ट्रेनिंग और आपका 26 घंटे की ट्रेनिग प्रोग्राम जो हम को यहां से हम भेजेंगे या फिर अगर 26 घंटे का एडवांस ट्रेनिंग प्रोग्राम वी ट्रिट्मेंट कैसे करोगे घर बैठे अपने हर बीमारी का वो भी अगर आप मंगाना चाहूं 64 GB का पिंड्राइब के साथ आपका आठ डिवीडी होते हैं और एक किताब उसके साथ हो यह पूरी कीट होती है आप घर जरुर मंगाएं इसको रखें उसका इस्तेमाल करें जिससे कि आपको हस्पताल ना जाना पड़े दर्वाजा दर्वाजा आपको घुमना ना पड़े ड उमीद करता हूँ यह सारी जानकारी आपको लाब देगा आपके जीवन को आसान करेगा घर में दवाई की एंट्री कम करेगा या तो बिल्कुल खतम करतेगा सर्जिरी टेबल से तो भगवान हमें सब को बचाए इसी बात के साथ इस वीडियो को दोस्तों इहीं पर समाप् एक्यू प्रेशर, होम आयवेदा एवं एक्ससाइस से अप कर सकेंगे डॉक्टर दरवेज जी ने दो साल की कड़ी मेनत के बाद 51 बिमारियों के साथ 26 कंटे की होम ट्रीप्नेंट, एवं ट्रेनिंग, आट डीविडीज, आव 14 GB का पेंड्राइब के माध्यम से ऑनलाइन पर उपलब्द है, माई हेल्थ इन माई हैंड इंग्लिश आव हिंदी किताब 51 तथा 101 बिमारियों के इलाज के साथ ऑनलाइन आमाजॉन पर उपलब्द है, दोस्तों अब आप बिना दवाई के बिना अस्पिताल जाए घर बेटे अपना इलाज खुद करिए, डारेक्ली क दिवीडी तता पेंट्राइब पाने के लिए वाच्चाप करें इस नमबर पे डबल एक टू डबल सेक्स सेवें सेक्स त्री जिरो थी धन्यवाद